हेलो नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहाँ पर स्वागत है। दोस्तों आज है यहाँ पर 30 नवंबर और आज हम लोग यहाँ पर झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस यहाँ पर देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली मॉर्निंग में यहाँ पर जो है छः बजे करंट अफेयर्स की वीडियो आती है तो आप इसे देखा करें। और साथ ही जो है पीडीएफ के लिए आप Telegram group हमारा ज्वाइन कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर लिंक मिल जाएगी, आप क्लिक कर वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। और डेली शाम के सात बजे पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर दी जाती है, तो आप वहाँ पर जाकर क्लिक कर ज्वाइन कर सकते हैं Telegram group. तो चलिए आज का यहाँ पर महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है यहाँ पर, आज का पहला प्रश्न है महाराजा कप दिव्यांग क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो महाराजा कप दिव्यांग क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, जयपुर में किया जा रहा है। कहाँ किया जा रहा है? जयपुर में इसका आयोजन किया जा रहा है महाराजा कप दिव्यांग क्रिकेट प्रतियोगिता का। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो राजस्थान के जयपुर में आयोजित की जाने वाली महाराजा कप दिव्यांग क्रिकेट प्रतियोगिता के लिए यहाँ पर झारखंड के दिव्यांग क्रिकेट टीम जयपुर में 29 नवंबर से 3 दिसंबर तक जो है यहाँ पर झारखंड की टीम खेलेगी। तो option number C is right answer हो जाएगा यहाँ पर महाराजा कप जो है यहाँ पर आपका दिव्यांग क्रिकेट प्रतियोगिता के लिए यहाँ पर जयपुर में किया जा रहा है। तो जयपुर कहाँ पर है? राजस्थान में है। चलिए राजस्थान के बारे में हम लोग यहाँ पर जो है वो देख लेते हैं। तो राजस्थान की जो कैपिटल है वो कहाँ क्या है? यहाँ पर जयपुर है। और सीएम जो है वहाँ के कौन है? अशोक गहलोत हैं। कौन है? सीएम जो है वो अशोक गहलोत हैं। और जो गवर्नर है वो कौन है? कलराज मिश्र है राजस्थान के। तो यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, जयपुर में आयोजित की जा रही है। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, रांची की तीरंदाजी दीपिका कुमारी ने महाद्वीपीय क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट इक्कीसवीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप में कौन सी पदक जीत हासिल कर ओलंपिक कोटा जो है वो हासिल कर ली है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। यहाँ पर स्वर्ण पदक जीत कर, हासिल कर यहाँ पर जो है वो ओलंपिक कोटा के जो है यहाँ पर हासिल कर ली है। तो option number A is right answer हो जाएगा यहाँ पर, दीपिका कुमारी स्वर्ण पदक जीत कर यहाँ पर जो है वो ओलंपिक कोटा हासिल कर ली है। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं कि यह आयोजन कहाँ पर किया गया है। तो यहाँ पर देख लीजिए, बैंकॉक में आयोजित महाद्वीपीय क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट में दीपिका कुमारी ने स्वर्ण पदक जीतकर एवं अंकिता ओलंपिक कोटा हासिल की हैं।
तीन दिन पूर्व जो है दीपिका ने यहाँ पर रिकर्व वर्ग में मिश्रित इवेंट में कांस्य पदक भी हासिल की थी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए इज राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर स्वर्ण पदक जीती हैं दीपिका कुमारी। अच्छा, ये यहाँ पर बैंकॉक में किया गया है। तो बैंकॉक जो है वो कैपिटल किसकी है? थाईलैंड की कैपिटल है। और थाईलैंड की जो करेंसी है वो क्या है? थाई बट है। क्या है? थाई बट है। और जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं जो थाईलैंड के, वो हैं कौन? प्रयुत चैन ओचा। कौन है? प्रयुत चैन ओचा जो है यहाँ के जो है प्राइम मिनिस्टर हैं। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, राज्य के स्कूलों में मध्याह्न भोजन के लिए यहाँ पर जो है वो कितने महीने की एडवांस अग्रिम राशि दी जाएगी? राज्य के स्कूलों में मध्याह्न भोजन के लिए कितने महीने की एडवांस जो है वो राशि दी जाएगी, अग्रिम राशि दी जाएगी? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer हो जाएगा। तीन महीने के लिए यहाँ पर जो है वो एडवांस राशि दी जाएगी, अग्रिम राशि दी जाएगी। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, राष्ट्रीय कजाक कुरास प्रतियोगिता में झारखंड की टीम ने कितने पदक जीते हैं? राष्ट्रीय कजाक कुरास प्रतियोगिता में झारखंड की टीम ने कितने पदक जीते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। कुल जो है वो यहाँ पर दो पदक जीत हासिल किए हैं। कितने? दो पदक जीत हासिल किए हैं और दोनों ही जो है वो कांस्य पदक यहाँ पर जीत हासिल हुआ है झारखंड राज्य को। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। राष्ट्रीय कजाक कुरास प्रतियोगिता में झारखंड की टीम ने दो कांस्य पदक जीत हासिल की है। बयासी किलोग्राम में यहाँ पर प्रशांत ने और नब्बे किलोग्राम में मोहम्मद लुकमान अली ने यहाँ पर कांस्य पदक जीता है। लुकमान अली कजाक जो है यहाँ पर, लुकमान अली जो है वो कजाक कुरास वर्ल्ड चैंपियनशिप में यहाँ पर इंडिया कैंप के लिए चयनित भी किए गए हैं। तो ये भी याद रखिएगा यहाँ पर कि जो है वर्ल्ड चैंपियनशिप में इंडिया कैंप के लिए कौन चयनित किए गए हैं? लुकमान अली यहाँ पर चयनित किए गए हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए इज राइट आंसर हो जाएगा। कुल जो है वो दो कांस्य पदक जीत हासिल किए हैं झारखंड की टीम ने, प्रशांत और मोहम्मद लुकमान अली ने। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, उन्नीसवीं सब जूनियर राष्ट्रीय वुशु प्रतियोगिता में झारखंड के शिवम ने कौन सी यहाँ पर पदक जीत हासिल की है? उन्नीसवीं सब जूनियर राष्ट्रीय वुशु प्रतियोगिता में झारखंड के शिवम ने, ठीक है, कौन सी यहाँ पर पदक जीत हासिल की है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर देख लीजिए सी इज राइट आंसर हो जाएगा। कांस्य पदक जीत हासिल की है। कौन सा कांस्य पदक जो है वो जीत हासिल की है यहाँ पर शिवम ने। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो कोलकाता में चल रही उन्नीसवीं सब जूनियर राष्ट्रीय वुशु प्रतियोगिता के तीसरे दिन झारखंड के शिवम ने कांस्य पदक जीत हासिल की है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, त्रिवेणीकांत ठाकुर साहित्य 2019 का पुरस्कार किसे दिया गया है? त्रिवेणीकांत ठाकुर साहित्य 2019 का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer हो जाएगा। इन सभी को यहाँ पर जो है वो त्रिवेणीकांत ठाकुर साहित्य 2019 का पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सियाराम झा सरस, शंभू बादल और अमल सेन गुप्ता, ये तीनों को यहाँ पर जो है वो इन ती, तीनों यहाँ पर शख्सियत को त्रिवेणी कांत ठाकुर साहित्य 2019 का पुरस्कार दिया गया है। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। त्रिवेणी कांत ठाकुर मेमोरियल ट्रस्ट की ओर से यहाँ पर जो है वो त्रिवेणी कांत ठाकुर साहित्य 2019 का पुरस्कार मैथिली के साहित्यकार जो है वो सिया राम झा सरस, हिंदी के कवि शंभू बादल एवं बांग्ला के अमल सेन गुप्ता को यहाँ पर प्रदान किया गया है। यहाँ पर त्रिवेणी कांत ठाकुर साहित्य 2019 का पुरस्कार। तो option number D is right answer हो जाएगा यहाँ पर। इन तीनों व्यक्तियों को यहाँ पर त्रिवेणी कांत ठाकुर जो साहित्य 2019 का पुरस्कार दिया गया है। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, वर्ष 2019 के लिए बेस्ट स्टोरी राइटर का पुरस्कार किसे दिया गया है? वर्ष 2019 के लिए बेस्ट स्टोरी राइटर का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer हो जाएगा, होलिका मरांडी को। किसे दिया गया है? होलिका मरांडी को यहाँ पर दो वर्ष 2019 के लिए बेस्ट स्टोरी राइटर का पुरस्कार दिया गया है। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा, होलिका मरांडी। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, जमशेदपुर के होलिका मरांडी को वर्ष 2019 के लिए बेस्ट स्टोरी राइटर का पुरस्कार दिया गया है। यह पुरस्कार all India Santali writers association ने यहाँ पर दिया है। होलिका मरांडी की जो प्रमुख रचनाएं हैं वो कौन-कौन सी है वो देख लीजिए। कल आज और कल, फूलो जानू आज भी वही हैं, फुल कैक्टस के, 1855 हुल, मतालिया मतला, आशा, पे कुटासी आदि जो है इनकी यहाँ पर प्रमुख रचना है ये सब। तो option number B is right answer हो जाएगा यहाँ पर। याद रखिएगा यहाँ पर कि जो बेस्ट राइटर का यहाँ पर बेस्ट स्टोरी राइटर का पुरस्कार जो है वो यहाँ पर दिया गया है होलिका मरांडी को। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं। चलिए आंसर ऑफ द डे है यहाँ पर, झारखंड में पहला दुग्ध प्रौद्योगिकी कॉलेज की शुरुआत कहाँ की गई है? ठीक है, पहला यहाँ पर दुग्ध प्रौद्योगिकी कॉलेज झारखंड राज्य में कहाँ शुरुआत की गई है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer हो जाएगा, दुमका में इसकी शुरुआत की गई है। कहाँ की गई है? दुमका में इसकी शुरुआत की गई है। इस कॉलेज का नाम क्या है वो देख लीजिए यहाँ पर क्या रखा गया है। तो झानो मुर्मू दुग्ध प्रौद्योगिकी कॉलेज का उद्घाटन यहाँ पर दुमका में राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू द्वारा उन्नीस अगस्त को की गई। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर डे देख लेते हैं यहाँ पर, और इसका सही आंसर जो है आप कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। हाल ही में विमोचन हुए पुस्तक the secret of Palamu fort के लेखक कौन है? स्वप्निल पांडे, डॉक्टर रजी अहमद, मालविका शर्मा या फिर तुहिन सिन्हा। इनमें से कौन जो है वो यहाँ पर इस पुस्तक के लेखक हैं?
तो ये थी यहाँ पर आज की महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चन और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी। जरूर लाइक करिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अधिक से लोग जो है यहाँ पर जुड़ सकें।